हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल kataria sisters में। आज इस video में हम नेट फैब्रिक से lehnga बनाएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का video. Lehnga बनाने के लिए ये हमने 10 मीटर नेट का फैब्रिक लिया है। इसको हमने मोड़ के रखा हुआ है। आप इसकी लेयर्स देख सकते हैं। ऊपर ये ओपन है जो किनारे वाली साइड है। अब हमें लहंगे की लेंथ का निशान लगाना है। जितनी भी आपको लहंगे की लेंथ रेडी करनी है उससे हम एक इंच कम रखेंगे लेंथ को, क्योंकि ऊपर बेल्ट लगेगी तो हमारी लेंथ पूरी हो जाएगी। अब ये जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है लेंथ में, इसको हम कट करेंगे। ध्यान रखना है किनारे वाली साइड है ये, और हमने किनारे वाली साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंथ लेकर निकाल दिया है। अब हम प्लेट्स डालेंगे। दो तरीके से हमारी प्लेट्स डलती हैं। निडल से भी हम प्लेट्स डाल सकते हैं। इस तरह से हम बिल्कुल बारीक टाके लगाएंगे। और यहाँ पे ये जो हम टाके लगा रहे हैं ये किनारी वाली साइड है। पूरा जो फैब्रिक है उस पर हम ऐसे ही छोटे-छोटे टाके लगाएंगे। और इस तरह से इकट्ठा करते हुए हम प्लेट्स डाल सकते हैं। आप इस तरीके से अगर चाहे तो डाल सकते हैं प्लेट्स। अब हम लाइनिंग कट करेंगे। ये हमने सेंटून का पाँच मीटर फैब्रिक लिया है। अम्ब्रेला कट की तरह ही हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ से हमें कमर का फोर्थ पार्ट लेना है, जितना भी हो। हम एक्स्ट्रा फैब्रिक यहाँ पे नहीं लेंगे क्योंकि ये तिरछा कट होगा, ये अपने आप ही बढ़ जाएगा। यहाँ से हमें लेंथ इसकी इक्वल ही रखनी है टेन, जितने भी आपकी हो हमें सारा ये इक्वल ही रखना है। अब यहाँ से हमें कट करेंगे इसे। जितने भी लहंगे की लेंथ रेडी है उसका हम निशान लगाएंगे। यहाँ पे ना ही हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है और ना ही कम फैब्रिक रखना है। जितनी लेंथ हो उसका निशान लगा लेंगे। यहाँ लहंगे में हम डबल लाइनिंग यूज़ करेंगे क्योंकि जो लहंगे होते हैं उसमें डबल लाइनिंग ही यूज़ होती है, ताकि बाद में हम एक लाइनिंग पर can can attach कर सकें। इक्वल लेंथ लेते हुए हम गोलाई में निशान लगाएंगे और यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे लेंथ वाली साइड से।
इसी तरह से हम दूसरी लाइनिंग भी कट करेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो लेंथ है वो कम है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा हुआ है उसका हम यहाँ पे जॉइंट लगा लेंगे। ये बिल्कुल लाइनिंग हमने वैसे ही कट की है जैसे अम्ब्रेला कट हम कुर्ती बनाते हैं सिंपल। इसको हम सिलाई लगाकर जोड़ लेंगे। ये हमारी लाइनिंग का दूसरा पार्ट है। अब हम दोनों पार्ट्स को लेंगे और उनकी एक साइड फिटिंग करेंगे। ऊपर ये हमारी कमर है। दोनों पार्ट्स को मिला लेंगे और एक साइड से हम इसकी फिटिंग करेंगे। एक साइड अभी हम ओपन ही रखेंगे। एक साइड से हमने फिटिंग कर ली है। अब जो हमारा लाइनिंग का घेर होगा उस पर हम horse braid यूज़ करेंगे। ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा जहाँ से आप सिलाई के लिए दूसरा मटेरियल लेते हैं। अब हम इसको घेर पर अटैच करेंगे। जो भी हमारी लाइनिंग होगी, हम दो लाइनिंग लगाएंगे तो उन दोनों पर ही हमें इसको अटैच करना है। ऊपर की तरफ हमारी राइट साइड होगी, राइट साइड से हमें इसे अटैच करना है। आधा इंच अंदर की तरफ हम ये सिलाई लगाएंगे। इसे हम पुल नहीं करेंगे, आगे की तरफ पुश करते हुए हम इसे अटैच करेंगे। अब इसे रॉन्ग साइड टर्न करना है। अब दूसरी तरफ किनारे पर सीधी सिलाई लगा लेंगे। देखिए पूरी लाइनिंग पर जो हमारा घेर है उस पर हमने ये अटैच कर ली है।
ये है हमारी कमर, इसको हम ओपन करेंगे। ये हमारे हो गए लाइनिंग के फ्रंट और बैक पार्ट। और जो हमारी ये नेट फैब्रिक है हमारा, इसकी हम छोटी छोटी प्लेट्स डालेंगे। जो भी हमारा 10 मीटर का फैब्रिक है उसकी हमें कमर पर पूरे पर प्लेट्स डालनी है। यहाँ एक इंच तक हम कोई प्लेट्स नहीं डालेंगे क्योंकि एक साइड हमारी चेन लगेगी और एक साइड हमारी फिटिंग होगी। इस तरह से फैब्रिक को पुश करते हुए हम प्लेट्स डालेंगे। काफ़ी बारीक प्लेट्स हैं। इसी तरह से हम पूरे कम, पूरी कमर पर प्लेट्स डाल लेंगे। देखिए हमने प्लेट्स डाल ली हैं और जो ये प्लेट्स हैं वो 10 मीटर फैब्रिक की प्लेट्स हैं और साइड से एक एक इंच प्लेन है। अब यहाँ पे हम एक और लाइनिंग अटैच करेंगे। देखिए ये हमने दूसरी लाइनिंग भी रेडी कर ली है। सिंपल जो हमने प्लेट्स डालते टाइम सिलाई लगाई थी उसी के साथ ये भी अटैच करना है। उसी सिलाई के साथ हम दूसरी सिलाई लगा लेंगे। कमर पर हमने सिलाई लगा ली है। अब हम लहंगे की फिटिंग करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे पास अभी काफ़ी सारे लेयर्स हैं। इसकी हम अलग-अलग फिटिंग करेंगे क्योंकि जो लहंगे होते हैं उसमें जितनी भी लेयर्स होती हैं उनकी अलग-अलग ही फिटिंग करनी पड़ती है। इस तरह से हमारी फिटिंग अच्छी आएगी और साइड की जो सिलाई होगी वो इधर-उधर नहीं जाएगी। पहले हम नेट फैब्रिक की फिटिंग करेंगे। इस लहंगे में हमें एक साइड ही फिटिंग करनी है।
इस तरह से मोड़ते हुए लहंगे को एक दोनों लेयर को हम मिला लेंगे, जो हमारी दो लेयर होंगी नेट फैब्रिक की। ऊपर हमारी चेन लगेगी तो उसको हमें अभी उस पर सिलाई नहीं लगानी है। चेन लगेगी हमारी सात इंच तक। नेट की दोनों लेयर्स को हम मिला लेंगे। अब साइड में हम सिलाई लगाएंगे नीचे तक। एक लेयर पर हमने सिलाई लगा ली है। अब हम लेंगे अपनी लाइनिंग की लेयर। ये भी अभी हमें एक ही लेनी है। नेट की लेयर को इसके साथ मिला लेंगे। दो तीन इंच तक हम नेट के फैब्रिक को साथ में लेकर सिलाई लगाएंगे। बाद में हम इसको निकाल देंगे और जो हमारा लाइनिंग का फैब्रिक है उस पर ही सिलाई लगाएंगे। अभी हमारी नेट की लेयर भी साथ ही है। इसको करेंगे नेट की लेयर को अंदर और लाइनिंग पर अब हम नीचे तक सिलाई लगा लेंगे। अब हमें लाइनिंग की दूसरी लेयर लेनी है। सभी लेयर्स को हम तीन चार इंच तक इकट्ठा स्टिच करेंगे। अब अब जो हमारी अंदर वाली लेयर्स है उसको हम बाहर निकाल देंगे और लाइनिंग के लेयर को ही नीचे तक स्टिच करेंगे। अब हम चेन लगाएंगे। चेन की जो रॉन्ग साइड है वो ऊपर की तरफ आएगी। पहले चेन को अच्छे से मिलाते हुए रफली एक सिलाई लगा लेंगे। अब बिल्कुल किनारे के साथ हमें सिलाई लगानी है।
अब दूसरी तरफ भी इसी तरह से चेन को अटैच कर लेंगे। चेन के दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली है और ये हमारी जो चेन है वो लग गई है। उसके बाद हम बेल्ट को रेडी करेंगे। फैब्रिक की एक सीधी पट्टी कट करके हमने उसके साथ नेट को अटैच कर लिया है। जो हमारी बेल्ट है उसकी चौड़ाई है 4.5 इंचेस। अभी हम पट्टी को मोड़ेंगे और अब इसकी जो चौड़ाई होगी वो कमर की चौड़ाई से दो या तीन इंच एक्स्ट्रा ली है। बेल्ट पर लगाने के लिए हमने ये दो तरह की लेस ली है। आप अपनी पसंद से बेल्ट को रेडी कर सकते हैं। पट्टी के ऊपर हम लेस को सीधा अटैच कर लेंगे और ऊपर आप देख सकते हैं आधा इंच हमारा फैब्रिक एक्स्ट्रा हमने रखा हुआ है। बेल्ट को मोड़ेंगे इस तरह से। यहाँ ये हमारा आधा इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक है। बेल्ट की रेडी चौड़ाई होगी 1.5 इंचीज़। बेल्ट की ऊपर की तरफ राइट साइड है और जो हमारा lehnga है उसकी राइट साइड भी ऊपर की तरफ है। अब हम यहाँ कमर पर सीधी सिलाई लगा लेंगे। जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम ऊपर की तरफ यानी राइट साइड फोल्ड करेंगे और यहाँ पे भी हम सीधी सिलाई लगा लेंगे। ये हमारा कुछ इस तरह से जाएगा। अब दूसरी तरफ भी जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको इसी तरह से मोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे।
ये हमारी चेन वाली साइड है। अब बेल्ट को राइट साइड मोड़ते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। पूरे बेल्ट को हमें इसी तरह से स्टिच करना है। इसके बाद हमारा lehnga बन के पूरा रेडी हो जाएगा। इसके साथ हमने पैडेड ब्लाउज़ बनाया है, जिसकी video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हमने रेडी किया है नेट का दुपट्टा। पूरा पहनने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अगर आपको आज का video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करना ना भूले। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।